तजल्लियों का नया दायरा बनाने में, तजल्लियों का नया दायरा बनाने में मेरे चराग लगे हैं हवा बनाने में। अड़े थे जिद पर, अड़े थे जिद पर कि सूरज बनाकर छोड़ेंगे, पसीने छूट गए एक दिया बनाने में। आगे नज्म है, मेरी निगाह में वो शख्स आदमी भी नहीं, मेरी निगाह में वो शख्स आदमी भी नहीं जिन्हें लगा है ज़माना खुदा बनाने में। और अब नमस्कार, मैं narendra basant हूं और आप the news path channel देख रहे हैं। दर्शकों, जब से कोरोना महामारी ने अपना पैर पसारना शुरू किया है, चाहे केंद्र सरकार हो या राज्य सरकार, उसकी पोल जो है खोलती नजर आ रही है। पोल खोलती नजर ऐसे आ रही है कि सरकार ने ऐलान किया था कि हम जो है सभी 18 ग्रुप वालों को, मतलब जिनका एज जो है 18 से लेकर 45 वर्ष है, उनको फ्री vaccine देंगे। ये नरेंद्र मोदी भी ऐलान किए थे, लेकिन साहब अब जो राज्य सरकारें हैं वो हाथ खड़ा कर ली है और कह रही है कि हम vaccine देने में असमर्थ हैं, मतलब हम vaccine नहीं दे सकते हैं। 1 मई से रजिस्ट्रेशन हो रहा था और लोगों में एक बहुत बड़ी इच्छा थी कि नहीं, vaccine यही एकमात्र विकल्प है जीवन बचाने को, क्योंकि जिस तरीके से आप देख रहे हैं कि आईसीयू, बेड, वेंटिलेटर और ऑक्सीजन के कमी के बाद अगर किसी चीज़ की कमी है और किसी चीज़ पर भरोसा है तो वो है हमारा vaccine, जिस पर सभी लोगों का विश्वास है। और जब रजिस्ट्रेशन करवा कर सर आप कहिएगा कि मेरे पास vaccine नहीं है, तब आपके डाटा पर काफ़ी हमें संदेह होता है। और संदेह इस बात पर होता है कि आप कैसी डाटा तैयार कर रहे हैं कि आपको मालूम ही नहीं चल पा रहा है कि जब हमने बिहार वासियों को, राज्यवासियों को कहा था कि 1 मई से सभी लोगों को कोरोना का vaccine फ्री लगेगा, तब आप कहाँ थे और आपका डाटा कहाँ था सर? अगर हम बात करें राज्य सरकारों को, तो चाहे यूपी हो, चाहे गुजरात हो और चाहे हरियाणा हो, ये जितने सारे राज्य हैं, इन सारे राज्यों में सारे बीजेपी शासित राज्य हैं। ये सारे राज्यों में 1 मई से कोरोना का vaccine का टीकाकरण लगातार हो रहा है, लेकिन क्या कारण है केंद्र सरकार बिहार राज्य सरकार को लगातार नज़रअंदाज करते जा रही है? क्या वजह हो सकती है? आपको बता दें कि देश में दो प्रकार की vaccine बन रही है। पहली कोवैक्सीन, जिसे सीरम इंस्टीट्यूट ऑफ इंडिया बना रहा है और दूसरा कोविशील्ड जिसे बायोटेक बना रहा है। और ये दोनों vaccine को जो बनाने वाली कंपनियां हैं वो कंपनियां हाथ खड़े कर दी है कि हम बिहार को vaccine नहीं दे सकते हैं क्योंकि हमारे पास कच्चे माल की पर्याप्त मात्रा नहीं है, जिसके कारण हम ये vaccine जो है यूपी को दे सकते हैं, गुजरात को दे सकते हैं, हरियाणा को दे सकते हैं, लेकिन बिहार को नहीं। आखिर क्या कारण है? आखिर केंद्र सरकार क्यों ऐसी दोगली नीति खेल रहा है? जब इन सारे राज्यों में एक मई से कोरोना का vaccine लग सकता है तो बिहार राज्य में क्यों नहीं? जवाब है इसका ये कि यहाँ के जो भ्रष्ट मुख्यमंत्री हैं उनके वजह से यहाँ पर जो है लोगों को vaccine नहीं मिल पा रही है। ये सब कुछ बता रहे हैं केंद्र सरकार को कि हमारे यहाँ सब कुछ अच्छा चल रहा है और यही वजह है कि केंद्र सरकार भी बिहार राज्य सरकार के प्रति एक्शन, कड़े एक्शन नहीं ले पा रहा है और यहाँ, यहाँ के लोगों को vaccine नहीं दे पा रहा है। दर्शकों, दर्शकों आपको बताते चलें कि जिस तरीके से दिन प्रतिदिन जो है लाखों मामले आ रहे हैं बिहार राज्यों में, रोज़ मौत हो रहा है अस्सी से सत्तर के बीच में लोगों का अनुपात में अगर बात कहें, अगर इन सारी चीज़ों के बीच में आईसीयू, बेड, वेंटिलेटर और ऑक्सीजन की कमी के बीच में अगर किसी चीज़ पर किसी व्यक्ति का विश्वास है तो वह vaccine. और जब ऑनलाइन पोर्टल पर रजिस्ट्रेशन हुआ तो लोग बहुत इच्छापूर्वक होकर एक घंटे में कई लाख लोगों ने जो है अपना रजिस्ट्रेशन करवाया। और आप जब दोनों हाथ खड़ा कर लेते हैं कि मेरे पास vaccine दिलाने के लिए बजट ही नहीं हुआ है, तो सर वो बजट कहाँ गया? जब बजट पास हुआ तो उसमें जिक्र किया गया था कि पैंतीस हजार करोड़ केवल हम भारतवासियों पर खर्च करेंगे, वो भी vaccine दिलाने में लोगों को। ये दावे जो है कहीं ना कहीं खुलती नज़र आ रही है। दर्शकों से ही अपील है कि आप लोग आप लोग घर में रहिए और इस सरकार की गलत नीतियों के प्रति अपनी आवाज़ को उठाइए।